Hello everyone, this is Nayanshri and आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं गुप्त वंश को और हर्षवर्धन को। ये दोनों ही आपके अलग अलग टॉपिक हैं, लेकिन हर्षवर्धन में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना था, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को यहाँ पर शामिल करने का सोचा है। ये दोनों अलग अलग टॉपिक हैं। हर्षवर्धन में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, लेकिन गुप्त वंश में आपको काफ़ी सारी चीज़ें जाननी होंगी। तो मल्टीपल टाइप के जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पर, ये मैं आपको बाद में कराऊंगी, पहले गुप्त वंश के बारे में जानते हैं। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग नोट्स बना लीजिएगा प्लीज़। अगर इतनी मेहनत कर रही हूँ तो प्लीज़ आप इतना तो कर ही सकते हैं। अगर नहीं भी बना पा रहे हैं, मैं समझ सकती हूँ, तो स्क्रीनशॉट लेके रखिए, बाद में बना लीजिएगा फिर से वीडियो को रिपीट करके। इसके अलावा आप लोग जो है, एक लूसेंट की बुक आती है जिसमें सिर्फ मल्टीपल टाइप के ही क्वेश्चंस रहते हैं। आप किसी भी उस पर जाएंगे ना बुक शॉप पर तो आपको मिल जाएगी वहाँ पर। सो प्लीज़ आप उस बुक को ले लीजिएगा और उस बुक से प्रैक्टिस करिएगा, उसमें सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल टाइप के क्वेश्चंस ही रहेंगे, ठीक। सो अभी चलते हैं, देखते हैं गुप्त वंश के बारे में। तो हेडिंग क्या आपको यहाँ पर डालनी है, हेडिंग आपको डालनी होगी गुप्त वंश। ऊपर यहाँ पर हेडिंग डालिए गुप्त वंश, ठीक है। गुप्त वंश का जो समय है वो कब से कब तक रहा है? गुप्त वंश का समय रहा है 275 से लेके 550 ईस्वी, ठीक है। तो इनका आपको समय याद रखना है कि इनका समय कब से कब तक रहा है, 275 से 550 ईस्वी तक इनका समय रहा है, ठीक। स्थापना किसने की थी? तो स्थापना आप लोग याद रखिएगा कि गुप्त वंश की स्थापना जो है की गई थी आपके जो है श्रीगुप्त के द्वारा। किसके द्वारा? श्रीगुप्त जी के द्वारा स्थापना की गई थी, श्रीगुप्त। पूछा जाता है गुप्त वंश के संस्थापक कौन है? श्रीगुप्त हैं। किस कब की थी? तो 275 में की थी। कब? 275, 275 लिखा हुआ है, 275 ईस्वी में इन्होंने इनकी स्थापना की थी। इस वंश का अगर आप, आपसे शक्तिशाली शासक पूछा जाए तो वो चंद्रगुप्त प्रथम है, ये आप आगे जानेंगे अभी। अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं चंद्रगुप्त प्रथम की। किसकी? चंद्रगुप्त प्रथम की। तो आपको यहाँ पर हेडिंग डाल लेनी है चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में आप लोगों को सबसे पहले याद रखना है इनकी उपाधि, इन्होंने कौन सी उपाधि धारण कर रखी थी वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो उपाधि में आप लोगों को लिख लेना है, उपाधि इन्होंने जो धारण कर रखी थी महाराजा धीराज की। किसकी? महाराजा, महाराजा धीराज। इनका समय कब से कब तक रहा है चंद्रगुप्त मौर्य जी का, ए, चंद्रगुप्त प्रथम जी का, सॉरी मौर्य नहीं है, चंद्रगुप्त प्रथम का जो समय रहा है वो याद रखिएगा 319 से 335, 319 से 335 ईस्वी इनका समय रहा है। नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर लिखना है गुप्त संवत जो है आपका, कौन? गुप्त संवत का प्रवर्तक कौन रहा है? तो गुप्त संवत का प्रवर्तक आपका चंद्रगुप्त प्रथम ही रहा है। तो गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम पूछा जाता है गुप्त संवत का प्रवर्तक कौन है, तो चंद्रगुप्त प्रथम है। कंफ्यूज मत होइएगा, चंद्रगुप्त प्रथम है, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम था। और इसकी तिथि क्या मानी गई, गुप्त संवत की तिथि मानी गई है, तिथि मानी गई है 319 ईस्वी मानी गई है, ठीक है, तो 319 ईस्वी है। अब बात आती है कि इन्होंने किस प्रकार के सिक्के चलाए, तो यहाँ पर आपको हेडिंग डालनी है, मतलब सब हेडिंग डालनी है सिक्के। सिक्के में ऐसे डैश लगा के यहाँ पर लिखना है आपको। सिक्के में सबसे इंपॉर्टेंट बात ये लिखनी है, आपसे पूछा जाता है कि गुप्त शासकों में सर्वप्रथम सिक्के किसने चलाए, तो गुप्त शासकों में सर्वप्रथम सिक्के आपके चंद्रगुप्त प्रथम ने चलाए थे, क्योंकि गुप्त शासकों में तो चंद्रगुप्त प्रथम आते हैं, समुद्रगुप्त आते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर देखा जाए कि गुप्त शासकों में सिक्के किसने जारी किए, तो आपके चंद्रगुप्त प्रथम ने जारी किए थे। मैं यहाँ पर स्टार लगा देती हूँ एक, तो आपको याद रहेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखिए गुप्त शासकों में, गुप्त शासकों में सर्वप्रथम, सर्वप्रथम सिक्के चंद्रगुप्त प्रथम ने, इस तरीके से मैं लिख देती हूँ, आप लोग समझ जाइएगा। चंद्रगुप्त प्रथम आपको पूरा लिखना है, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम ने जारी किए, ठीक। इसने जो है दाम्पत्य प्रकार के, दाम्पत्य यानी राजा रानी प्रकार के, जिन पर राजा रानी का चित्र बना हुआ था, उस प्रकार के सिक्के जारी किए थे। तो लिख लीजिएगा, इन्होंने दाम्पत्य प्रकार के, दाम्पत्य प्रकार के सिक्के जारी किए थे। याद रखिएगा, पूछा जाए कि दाम्पत्य प्रकार के सिक्के किसने जारी किए थे, तो वो हैं आपके चंद्रगुप्त प्रथम जारी किए थे, ठीक। अब यहाँ पर आपने क्या क्या देख लिया, सबसे पहले आपने देखा चंद्रगुप्त प्रथम का टाइम 319 से 335 ईस्वी, ठीक है। स्थापना किसी किसने की थी आपके गुप्त वंश की, तो वो तो आपके श्रीगुप्त ने की थी, कंफ्यूज मत होइएगा। इन्होंने उपाधि महाराजा धीराज की उपाधि धारण कर रखी थी। गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम था और इसकी तिथि, गुप्त संवत की तिथि पूछी जाती है तो 319 ईस्वी है। सिक्के इन्होंने दाम्पत्य प्रकार के सिक्के जारी किए थे। एक पॉइंट आप लोगों को लिखना है, अगर गुप्त वंश में देखा जाए कि सबसे शक्तिशाली शासक कौन था, तो वो चंद्रगुप्त प्रथम था। कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। तो लिखिएगा गुप्त वंश का, गुप्त वंश का सबसे शक्तिशाली, सबसे शक्तिशाली शासक कौन है? चंद्रगुप्त प्रथम है, चंद्रगुप्त प्रथम है। जिस वजह से लिखिएगा, जिस कारण, जिस कारण इन्हें गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कहा गया, क्योंकि जिस व्यक्ति ने काम किया होगा, जो सबसे ज़्यादा पावरफुल होगा, तो वही उस चीज़ का वास्तविक माना जाएगा। सो आप देख रहे होंगे कि गुप्त वंश में सबसे शक्तिशाली आपके चंद्रगुप्त प्रथम थे, जिस कारण इन्हें गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक क्या कहा गया। क्या कहा गया? वास्तविक संस्थापक कहा गया। वैसे संस्थापक तो आपके श्रीगुप्त थे, लेकिन इन्होंने जो है सबसे ज़्यादा शक्तिशाली पूर्णता का भाव दिया, जिस वजह से ये वास्तविक संस्थापक माने गए। ठीक, माने गए। इस तरीके से आप लोग लिख लीजिएगा। यहाँ पर आपको शायद लास्ट लाइन ना समझ में आए, क्योंकि लास्ट वाली लाइन स्क्रीन पर नहीं लिख, लिखा जाता है। ठीक, तो याद रखिएगा। अब हम चलते हैं समुद्रगुप्त के बारे में। मैं इसको हटा देती हूँ। नेक्स्ट आपको पढ़ना है समुद्रगुप्त के बारे में। सो आप लोग यहाँ पर हेडिंग डालिएगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी होंगी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपके समुद्रगुप्त जी को क्या कहा गया? इनको भारत का नेपोलियन कहा गया। क्या कहा गया? भारत का नेपोलियन कहा गया। तो लिखिएगा इनको उपाधियाँ, उपाधियाँ, उपाधियों में सबसे पहले आप लोगों को याद रखना है भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन। भारत का नेपोलियन इन्हें किसने कहा है? तो विंसेंट स्मिथ ने कहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये इनको किसने कहा है? विंसेंट स्मिथ ने कहा है। तो आप लोग ब्रैकेट में ही लिख लीजिएगा, ठीक है, विंसेंट स्मिथ ने कहा है, विंसेंट स्मिथ। पूछा जाता है कि भारत का नेपोलियन इन्हें किसने कहा है? तो विंसेंट स्मिथ ने कहा है। अपार्ट फ्रॉम दिस इनको क्या कहा गया? इनको कहा गया पृथ्विया वीर। क्या कहा गया? पृथ्विया वीर, पृथ्वी या पृथ्वी या वीर, ठीक, पृथ्वी या वीर कहा गया। और क्या कहा गया? और इनको कहा गया कविराज। क्या कहा गया? कविराज, कविराज कहा गया। एक चीज़ याद रखनी है आप लोगों को, विंसेंट स्मिथ जो थे आपके, कौन? विंसेंट स्मिथ, जिन्होंने आपके समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है। तो इनकी एक रचना थी विंसेंट स्मिथ की, जिसका नाम था अर्ली, क्या नाम था? Early history, history, early history of India. Early history of India में इन्होंने जो है समुद्रगुप्त की वीरता और विजयों का वर्णन किया है, और उसी बुक में इन्होंने इनको भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है। किसके नेपोलियन की? भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया पुस्तक। तो आप लिख लीजिएगा कि विंसेंट स्मिथ की पुस्तक जो थी इनकी अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों से मुग्ध होकर उसे भारत का नेपोलियन की संज्ञा दी। ठीक, अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट पॉइंट आपको लिखना है कि इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख समुद्र के गुप्त के शासन के बारे में सूचना देता है। तो पूछा जाता है कि इलाहाबाद का स्तंभ अभिलेख किसके बारे में जानकारी देता है? तो समुद्रगुप्त के बारे में। लिखिएगा इलाहाबाद, का अशोक स्तंभ अभिलेख समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त का टाइम रहा है 335 से 375 ईस्वी। तो के शासन के बारे में, शासन के बारे में सूचना प्रदान करता है, सूचना प्रदान करता है। अपार्ट फ्रॉम दिस एक चीज़ याद रखनी जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जाता है, इलाहाबाद का जो अशोक स्तंभ अभिलेख है इसमें समुद्रगुप्त के गुप्त के बारे में तो जानकारी आपको मिलती है, साथ ही साथ इस स्तंभ में क्या है, इस स्तंभ पर जहांगीर, जहांगीर तथा बीरबल, जहांगीर तथा बीरबल का भी उल्लेख है, बीरबल का भी उल्लेख है। तो यही आपसे पूछा जाता है कि इलाहाबाद के स्तंभ अभिलेख पर निम्न में से किसका उल्लेख है, तो एक तो समुद्रगुप्त का, दूसरा जहांगीर का, तीसरा बीरबल साहब का याद रखना है। ठीक है, very very important, star mark करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चीज़ें आप लोगों ने लिख ली होगी। अब हम बात करने वाले हैं चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। किसके बारे में? चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। लिखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में भी हम लोग जानेंगे सबसे पहले कि इन्होंने जो है कौन-कौन सी उपाधियां धारण कर रखी थी, इनका वास्तविक नाम क्या था, ये सारी चीज़ें इनके बारे में जानेंगे। तो लिखिए इनके बारे में सबसे पहले, सबसे पहले इनके बारे में लिखिए कि इन्होंने कौन-कौन सी उपाधियां धारण कर रखी थी। तो उपाधियों में तो इनकी बहुत ज़्यादा उपाधियां हैं, याद रखना है आप लोगों को, और सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट है। इनकी तो उपाधियां ही पूछ ली जाती है एग्जाम में। तो इनको विक्रमादित्य कहा गया। क्या इन्होंने कौन सी उपाधि धारण कर रखी थी? विक्रमादित्य की उपाधि इन्होंने धारण कर रखी थी। और किसकी? परम भागवत की उपाधि धारण रख-, कर रखी थी। परम भागवत का ही एग्जाम में पूछा जाता है कि परम भागवत की उपाधि किसने धारण कर रखी थी, तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने। साथ ही साथ इनको जो है शाक विजेता जो है इन्होंने उपाधि धारण कर रखी थी। कौन सी? शाक विजेता। और कौन सी? विक्रमाश्री। कौन सी? विक्रमाश्री, विक्र विक्रमाश्री की उपाधि इन्होंने धारण कर रखी थी। अब हम बात करेंगे कि इनका वास्तविक नाम क्या है, तो वास्तविक नाम भी इनका अलग ही है, उपाधियां भी धारण कर रखी हैं। ठीक, वास्तविक नाम लिखिएगा आप लोग। वास्तविक नाम में वास्तविक नाम जो इनका था वो था देवराज। क्या था? देवराज था। सो लिखिए देवराज, देवराज।
देवराज, देवगुप्त और देवाश्री। तो यहाँ पर देवा, देवाश्री लिख लीजिएगा, देवराज, देवाश्री आप लोगों को जरूर से याद रखना है। इन्होंने इन्होंने उपाधि जो धारण कर रखी थी सकारी की, या फिर जैसे साक विजेता की उपाधि धारण कर रखी थी, क्योंकि इन्होंने शकों को हराने के कारण चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की यही उपाधि इन्होंने धारण कर रखी थी। किसको? शकों को हराने के कारण। ठीक, जब इन्होंने जो है शकों को हराया तो उसके उपलक्ष्य में इन्होंने चांदी के सिक्के जारी किए थे। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा, शकों को हराने के उपलक्ष्य में, किसको? शकों को हराने के उपलक्ष्य में, उपलक्ष्य में चांदी के, किसके? चांदी के सिक्के जारी किए इन्होंने, चांदी के सिक्के जारी किए। इनके सिक्के बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और इनकी उपाधियां इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि ये इनके सिक्के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, जारी किए, जिसे गुप्त काल में क्या कहा गया? जिसे गुप्त काल में, गुप्त काल में रुप्यक कहा गया। क्या कहा गया? रुप्यक कहा गया। तो याद रखिएगा, रुप्यक या रूपक जो है आपका किसके द्वारा चलाया गया? तो ये आपके चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा चलाया गया। यही आपको याद रखना है। ठीक है, चलाया जाता था, कहा जाता था। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पर पॉइंट लिखना है, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। पॉइंट यहाँ पर लिखिएगा, मेहरौली लेख के अनुसार, मेहरौली लेख के अनुसार, मेहरौली लेख के अनुसार आपके जो हैं चंद्रगुप्त द्वितीय हैं, इन्होंने विष्णुपद पर्वत पर विष्णु ध्वज की स्थापना कराई। साथ ही साथ दिल्ली में मेहरौली नामक स्थान से मेहरौली लौह स्तंभ लेख प्राप्त हुआ, जो वर्तमान में कुतुब मीनार के समीप है। ठीक, तो याद रखिएगा कि दिल्ली के मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ का निर्माण भी इन्होंने ही करवाया था। उसके पहले लिख लीजिए कि मेहरौली लेख के अनुसार इन्होंने विष्णुपद, विष्णुपद पर्वत, विष्णुपद पर्वत पर क्या करवाया था? विष्णु ध्वज का निर्माण, विष्णु ध्वज का निर्माण करवाया था, स्थापना करवाई थी, निर्माण का स्थापना करवाई थी। ठीक, करवाई थी। साथ ही साथ और क्या याद रखना है? और आपको याद रखना है दिल्ली में मेहरौली में, कहाँ पर? दिल्ली के मेहरौली में, दिल्ली के मेहरौली में, मेहरौली में, मेहरौली में जंग रहित, क्या? जंग रहित पूछा जाता है कि मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किसने निर्माण करवाया था? तो ये आपके निर्माण करवाया था आपके लौह चंद्रगुप्त द्वितीय ने। ठीक, लौह स्तंभ का निर्माण।
करवाया था। ठीक, सो ये आप लोगों को याद रखना है इतनी चीज़ें। आगे चलते हैं, आगे भी आपको चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में ही लिखना है, इनके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। सो इसी तरीके से आपको पॉइंट बनाते हुए लिखते चले जाना है आराम से। ठीक है, आगे लिखिएगा आप लोग। आप लोगों ने फाह्यान का नाम सुना होगा, तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर रखी थी, तो इनको क्या कहा गया? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के कुशल शासन की प्रशंसा चीनी यात्री फाह्यान ने की थी। इसका मतलब है कि फाह्यान इन्हीं के शासनकाल में आया था। तो लिखिए चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, के शासनकाल में फाह्यान, चीनी यात्री फाह्यान लिखिएगा, चीनी यात्री फाह्यान, फाह्यान आया। ठीक, तो पूछा जाता है कि फाह्यान किसके शासनकाल में आया, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि इनके शासनकाल में नौ रत्न थे। कौन से थे नौ रत्न? अब वो आप जानेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लिखिए इनके शासनकाल में, इनके शासनकाल में नौ रत्न थे, नौ रत्न थे। अब जब नौ रत्न आप जानेंगे ना तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहला आप लोगों को याद रखना है कालिदास। कौन? कालिदास जी को याद रखना है कि ये कालिदास जो हैं इनको बहुत ज़्यादा इस टाइम जो है सम्मान मिला। कालिदास जो हैं इनके नौ रत्नों में से सर्वोत्कृष्ट थे। कौन थे? सर्वोत्कृष्ट थे। तो पूछा जाए तो याद रखिए कि सर्वोत्कृष्ट कौन थे, वो थे हमारे कालिदास जी थे। इन्हीं के दरबार में थे, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। ये पूछा जाता है कई बार एग्जाम में। नेक्स्ट है धन्वंतरी। कौन? धन्वंतरी। शायद ये आपसे पिछली बार के pet exam में पूछा गया है, ये धन्वंतरी कौन है। तो देखिए यही चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं जो मैं आपको करा रही हूँ। बस आपको पता होना चाहिए अब कि हमें किस तरीके से पढ़ाई करनी है, वो मैं आपको सिखा रही हूँ। I hope आप इस चीज़ को अब सीरियसली ले रहे होगे। तीसरा आप लोगों को याद रखना है वराहमिहिर। किसको? वराहमिहिर को। वराहमिहिर ये कौन थे वराहमिहिर इनके शासनकाल में? तो ये खगोल, खगोल, खगोल विज्ञानी थे वराहमिहिर। याद रखिएगा खगोल विज्ञानी। सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी इनको दी गई, दूसरे नंबर पर धन्वंतरी को, तीसरा बाहर वराहमिहिर को, चौथा आप लोगों को यहाँ, यहाँ पर याद रखना है अमर सिंह। कौन? अमर सिंह। अमर सिंह। तो अमर सिंह जो है कौन थे? तो ये जो है अमर सिंह इनके शासनकाल में थे लेक्सिकोग्राफर, यानी कि कोशकार थे। कौन थे? कोशकार थे। तो यहाँ पर कोशकार लिख लीजिएगा, कोशकार। पांचवा आप लोगों को यहाँ पर याद रखना है, पांचवा यहाँ आता शंकु। कौन? शंकु। सो पांचवा आप लोगों को याद रखना है शंकु। शंकु कौन था? तो ये था आपका भूगोल ज्ञाता था, भूगोल ज्ञाता, इनके ब्रैकेट में लिख लीजिएगा। नेक्स्ट आपको याद रखना है छठवां। तो छठवां आपका आता है छपड़क। कौन? छपड़क, छपड़क, छपड़क। छपड़क कौन था? तो छपड़क जो है आपका था, इनको तो मैं जैन अनुयायी थे और अपार्ट फ्रॉम this इनके बारे में याद रखना है, ये जो छपड़क थे रत्न फलित ज्योतिष थे, यानी कि एस्ट्रोलॉजर थे। ऐसे तो नहीं समझ आएगा, मैं एस्ट्रोलॉजर ही लिख देती हूँ तभी आपको शायद समझ में आएगा। हिंदी इनकी बड़ी ही टफ है तो याद भी नहीं होगी। एस्ट्रोलॉजर, एस्ट्रो फिर लॉजर, तो एस्ट्रोलॉजर, ये एस्ट्रोलॉजर थे। ठीक है, सो छः हो गए। अभी सातवां आप लोगों को याद रखना है और आठवां, तो सातवां था बरुचि। कौन था? बरुचि, वरुचि। ठीक है, बरुचि। बरुचि कौन था? तो बरुचि एक जो है व्याकरण, व्याकरणज्ञ था। ठीक है, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा व्याकरणाचार्य, व्याकरणाचार्य। ठीक। नेक्स्ट आप लोगों को याद रखना है बेताल भट्ट। कौन? बेताल भट्ट, बेताल भट्ट। बेताल भट्ट कौन थे? तो बेताल भट्ट जो हैं, बेसिकली बेताल भट्ट कौन थे? बेताल भट्ट थे आपके तंत्र विद्या का ज्ञाता था। कौन था? तंत्र विद्या का ज्ञाता था, तंत्र विद्या का ज्ञाता। तो ये आप लोगों को जरूर याद रखना है कौन क्या था, यही पूछा जाता है एग्जाम में, ये मत सोचिएगा कि ये नहीं पूछा जाएगा। कालिदास तो ये कवि ही थे भाई, इनके दरबार में सब सर्वोत्कृष्ट अगर महाकवि थे तो वो कालिदास जी थे। Very very important. Next Dhanvantari चिकित्सक थे, वराहमिहिर खगोल विज्ञानी थे, अमर सिंह कोशकार थे, शंकु भूगोल ज्ञाता थे, छपड़क एस्ट्रोलॉजर थे, वरुचि व्याकरणाचार्य थे, वैताल भट्ट आपके तंत्र विद्या का ज्ञाता था। ठीक, अब ये हो गए आपके चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में आप लोगों ने पढ़ लिया। अब हम यहाँ पर आगे बात करने वाले हैं कुमारगुप्त प्रथम की। किसकी? कुमारगुप्त प्रथम की। तो हेडिंग करिए आप लोग कुमारगुप्त प्रथम, कुमारगुप्त प्रथम, कुमारगुप्त प्रथम, प्रथम प्रथम। ठीक, कुमारगुप्त प्रथम के बारे में आप लोगों को क्या-क्या जानना होगा, इनके बारे में आप लोगों को लिखना है कि इनके शासनकाल में, किनके, कुमारगुप्त के, जो कुमारगुप्त प्रथम है, इनके समय में गुप्तकालीन सर्वाधिक अभिलेख प्राप्त हुए हैं। तो लिखिए इनके शासनकाल में, शासनकाल में गुप्तकालीन, गुप्तकालीन सर्वाधिक अभिलेख प्राप्त हुए हैं, अभिलेख प्राप्त हुए हैं। अगर पूछा जाए कि गुप्तकालीन सर्वाधिक अभिलेख किसके शासनकाल में प्राप्त हुए हैं तो कुमारगुप्त प्रथम प्राप्त हुए हैं। ठीक, कुमारगुप्त प्रथम के बारे में आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं जाननी हैं, बस इतना याद रखना है आपको कि सर्वाधिक सिक्के इन्हीं ने चलाए। किसने चलाए? सर्वाधिक सिक्के इन्हीं ने चलाए और सर्वाधिक अभिलेख इन्हीं के इन्हीं के शासनकाल में लिखे गए। तो मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन आपको यहाँ पर याद रखना है कि सर्वाधिक सिक्के गुप्त शासकों में सर्वाधिक सिक्के सिक्के किसने चलाए? सर्वाधिक सिक्के इन्होंने ही चलाए थे। गुप्त शासकों में आपने किन किन को पढ़ लिया अभी तक?
चंद्रगुप्त प्रथम को पढ़ा, समुद्रगुप्त को पढ़ा, चंद्रगुप्त द्वितीय को पढ़ा, अभी आप कुमारगुप्त को पढ़ रहे हैं। आगे आप पढ़ने वाले हैं स्कंदगुप्त, जो कि आप, और फिर उसके बाद आप पढ़ने वाले हैं विष्णुगुप्त, जो कि गुप्त वंश का आखिरी शासक था। तो इन सब में सबसे ज़्यादा सिक्के आपके किसने चलाए थे? कुमारगुप्त ने चलाए थे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा अभिलेख इन्होंने ही चलाए। सो नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, सर्वाधिक अभिलेख इन्होंने ही चलाए, सर्वाधिक अभिलेख चलाए, अभिलेख चलाए, ठीक। ये आपको याद रखना है इनके बारे में, बस इतना ही बहुत है। नेक्स्ट हेडिंग आप लोग डालिए स्कंदगुप्त। कौन? Skandagupta, very very important. Skandagupta के बारे में तो याद रखना ही है आप लोगों को, स्कंदगुप्त, ठीक है। ये स्कंदगुप्त लिखा हुआ है, ठीक। बात आती है कि इन्होंने कौन कौन सी उपाधियां धारण कर रखी थी, तो यहाँ पर लिखिएगा आप लोग उपाधियाँ। उपाधियाँ आप लोगों को याद रखनी है। इनकी उपाधियाँ थीं विक्रमादित्य की। कौन सी? विक्रमादित्य की उपाधि इन्होंने भी धारण कर रखी थी, विक्रमादित्य, ठीक है। दूसरा इन्हों, इन्होंने सती पशुपति की उपाधि धारण कर रखी थी। किसकी? सती पशुपति की धार-, उपाधि धारण कर रखी थी, तो सती पशुपति। और इन्होंने एक और उपाधि धारण कर रखी थी, किसकी? क्रमादित्य की। तो क्या लिखते थे? स्कंदगुप्त क्रमादित्य। लिखिएगा क्रमादित्य, क्रमादित्य। इनका टाइम कब से कब तक रहा है? तो इनका 455 से फोर सिक्सटी सेवन ईस्वी तक इनका टाइम रहा है, याद रखिएगा। अब आगे आप लोगों को लिखना है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लिखिएगा भीतरी स्तंभ लेख जो था, भीतरी स्तंभ लेख से पुष्यमित्र और हूणों के साथ स्कंदगुप्त के युद्ध का वर्णन है, क्योंकि हूणों का पहला भारतीय आक्रमण किसके टाइम हुआ था? स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ था। ये ना जाने कितनी बार एग्जाम में पूछा हुआ होगा कि हूणों का आक्रमण भारतीयों पर सबसे पहली बार किसके शासनकाल में हुआ, तो स्कंदगुप्त, इन्हीं के शासनकाल में हुआ था, इसीलिए ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस ठीक। अब यहाँ पर लिखना है आपको भित्री, भित्री स्तंभ लेख से पुष्यमित्र, पुष्यमित्र और हूणों के साथ स्कंदगुप्त के युद्ध का, युद्ध का वर्णन मिलता है, ठीक है। किसका वर्णन मिलता है? युद्ध का वर्णन मिलता है, ठीक है। कहाँ पर? भित्री स्तंभ लेख में। नेक्स्ट लाइन में लिखिएगा आप लोग हूणों का, किसका? हूणों का। तो हूणों का सबसे पहला आक्रमण कब हुआ था? इन्हीं के शासनकाल में। तो हूणों का पहला भारतीय आक्रमण, क्या? भारतीय आक्रमण, भारतीय आक्रमण, भारतीय आक्रमण का क्या मतलब है? भारतीयों पर आक्रमण। भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के, स्कंदगुप्त के शासनकाल काल में कब? 455, ये ज़रूर याद रखना है ये डेट, ठीक है, डेट तो नहीं है ये, बस आपको सन याद रखना है कि कब हुआ था। तो आपका 455 में हुआ था ये, ठीक है, हुआ। तथा स्कंदगुप्त के हाथों से वो बुरी तरह परास्त हुए थे। सोच लीजिए अब आप लोग कि स्कंदगुप्त कितना ज़्यादा महान होगा। तो स्कंदगुप्त के हाथों से ये परास्त हुए थे, हूण के हाथों से बुरी तरह परास्त हुए, ठीक। अब देखिए हमारे पास कुछ ऐसा तो है नहीं है जिसकी वजह से हमें ये पता चला हो कि हूणों का आक्रमण इन्हीं के शासनकाल में हुआ था, तो कहीं ना कहीं से जानकारी प्राप्त हुई होगी। उस टाइम की जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती थी? तो आप कहेंगे कि मैम उस टाइम की जानकारी हमें अभिलेख से प्राप्त होती थी। तो ये जो जानकारी है, ये इतनी जानकारी कि हूणों ने आपके स्कंदगुप्त के शासनकाल में ही आक्रमण किया था, ये जानकारी हमें प्राप्त होती है भित्तरी अभिलेख से। किससे? भित्तरी अभिलेख से प्राप्त होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, भित्तरी अभिलेख से हमें प्राप्त होता है कि हूणों ने पहला भारतीय आक्रमण हमारे जो स्कंदगुप्त हैं इनके शासनकाल में किया था, ठीक। अब हम आगे पढ़ने वाले हैं विष्णुगुप्त के जी के बारे में, जो कि इस गुप्त वंश के आखिरी आखिरी जो शासक है वो थे। सो बस विष्णुगुप्त के बारे में ज़्यादा याद नहीं रखना है, यही सबसे सही है, ना इनकी उपाधियाँ याद रखनी है ना इनका वास्तविक नाम, बस याद रखिएगा आप लोग कि गुप्त वंश के आखिरी शासक, क्या लिखना है, गुप्त वंश के आखिरी शासक कौन थे? विष्णुगुप्त थे, ठीक। सो ये हुआ आपका ख़त्म। इनके बारे में अभी जाना नहीं है, अभी बहुत कुछ पढ़ना है, अभी इम्पोर्टेंट पॉइंट तो रह गए हैं ना आपके, ठीक। सो अभी आपका ये ख़त्म हुआ। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे। सो यहाँ पर लिखिएगा I M P important point, ठीक। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में आपको कुछ चीज़ें लिखवाने वाली हूँ जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। सो उनको आप लोगों को एज it is लिख लेना है और उनको रिवाइज करना है बार बार। सबसे पहला आप लोग यहाँ पर लिखिएगा, सती प्रथा के बारे में सबसे पहले जानकारी हमें किस अभिलेख से प्राप्त हुई थी? तो वो है एरण अभिलेख। लिखिएगा सती प्रथा, सती प्रथा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी, सर्वप्रथम जानकारी एरण अभिलेख से प्राप्त हुई थी। एरण अभिलेख, एरण अभिलेख आपका किसने लिखवाया था? तो यहाँ पर लिख लीजिएगा एरण अभिलेख आपके भानुगुप्त ने लिखवाया था। किसने? भानुगुप्त ने। सो ब्रैकेट में लिख लीजिएगा भानुगुप्त ने लिखवाया था, ठीक है। तो एरण अभिलेख से प्राप्त हुई, ठीक है, ये तो आपको पता चल गया। नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों को यहाँ पर लिखना है कि कला एवं संस्कृति, कला एवं संस्कृति, कला एवं संस्कृति की दृष्टिकोण से, कला एवं संस्कृति की दृष्टिकोण से गुप्त काल, गुप्त काल को स्वर्ण युग कहा गया। क्या कहा गया? गोल्डन पीरियड कहा गया। स्वर्ण युग, युग के नाम से जाना जाता है या स्वर्ण युग कहा गया, नाम से जाना जाता है। ठीक, पूछा जाता है आपसे कि निम्नलिखित में से किसे कला एवं संस्कृति का स्वर्ण युग कहा गया। आपको चार युग दे दिए जाएंगे, तो याद रखिएगा आपके गुप्त, जो आपका काल था गुप्त काल को कला एवं संस्कृति के दृष्टिकोण से स्वर्ण युग कहा गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और आपके अगर प्रशासनिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो गुप्त काल को क्लासिकल युग के नाम से भी जाना गया। ठीक है, सर्वाधिक सोने के सिक्के गुप्त काल में चलाए गए, तो यहाँ पर आपको तीसरा पॉइंट लिखना है कि सर्वाधिक, सर्वाधिक सोने के सिक्के गुप्त काल में चलाए गए, गुप्त काल में चलाए गए। ठीक है, गुप्त काल में एक स्वर्ण मुद्रा चलाई गई थी। कौन सी? एक स्वर्ण मुद्रा चलाई गई थी जिसका नाम था दीनार। क्या नाम था? दीनार। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि दीनार ये जो आपकी स्वर्ण मुद्रा है ये किस कब चलाई गई, किस काल में चलाई गई, तो ये गुप्त काल में ही चलाई गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि स्वर्ण मुद्रा थी। अगर हम गुप्त काल में देखें तो गुप्त काल में चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल को गुप्त काल के स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। किसके? चंद्रगुप्त द्वितीय। तो यहाँ लिख लीजिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। अगर आपसे पर्टिकुलर शासक का नाम ही पूछ लिया जाए तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल को, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल को गुप्त काल का, गुप्त काल का स्वर्ण युग कहा जाता है। ठीक है, कहा जाता है। पॉइंट जो मैं आप, आपको लिखवा रही थी वो आपने लिख लिए होंगे, मेरे से धोखे से हट गया, I am sorry. अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों को वहाँ नोट में ही लिखना है, जो आप इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रहे थे उसी में लिख ले, लिख लीजिएगा आप लोग कि हर्ष ने अपनी राजधानी जो है थानेश्वर से कन्नौज स्थापित की थी। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है किसने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थापित की, तो हर्ष ने की थी। तो लिखिएगा हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थापित की थी, स्थापित की थी। ठीक है, नेक्स्ट आप लोगों को जो इम्पोर्टेंट आप पॉइंट लिख रहे हैं उसी में लिखिएगा हर्षवर्धन, कौन? हर्षवर्धन हर्षवर्धन दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन करवाया था। किसने? हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन ने, ये ने लिखा हुआ है, ने दो महान दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन करवाया था। धार्मिक सम्मेलन सम्मेलनों का आयोजन करवाया था। कौन कौन से? तो आप लोगों को याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कन्नौज, ठीक है, दूसरा कौन सा है? दूसरा आप लोगों को याद रखना है प्रयाग, कन्नौज और प्रयाग। और हर्षवर्धन के बारे में एक लास्ट पॉइंट लिख लीजिएगा कि पुलकेश्वर द्वितीय, किसने? पुलकेश्वर पुलकेश्वर द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित किया था। ये आपसे पूछा जाता है कि किसने हर्षवर्धन को पराजित किया था, तो पुलकेश्वर द्वितीय ने किया था, हर्षवर्धन को पराजित किया था। ठीक, ये आप लोगों को याद रखना है इतनी चीज़ें। मूव करते हैं अभी मल्टीपल टाइप के जो क्वेश्चन थे उन पर, उनको देखते हैं। उनमें मैक्सिमम क्वेश्चन आपके ऐसे हैं जो आपके यूपी ट्रिपल एस सी के किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं। तो यहाँ पर आपसे पहला क्वेश्चन है कि खगोलविद वराहमिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? तो अभी आप लोगों को ये बहुत अच्छे से पता है कि ये किसके दरबार के हिस्सा थे। तो मैंने आपको बताया था ना, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कितने न, न, रत्न थे? तो नौ रत्न थे। इनमें ये सभी लोग शामिल थे, कालिदास, वराहमिहिर, अमर सिंह, धन्वंतरी, घटपर्ण, चपड़क, शंकु, बरुचि, बैताल भट्ट, ये सब नौ रत्न थे। इनमें आपके खगोलविद वराहमिहिर थे एंड कवि कालिदास थे। तो ये आप लोगों के चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो उपाधि धारण कर रखी थी वो विक्रमादित्य की धारण कर रखी थी। So here first option is your correct option. Next question आपसे कि अभिज्ञान शाकुंतलम किताब के लेखक कौन है? सो यहाँ पर आप लोगों को बताना है अभिज्ञान जो शाकुंतलम पुस्तक है इसके लेखक कौन है। तो अभिज्ञान शाकुंतलम बेसिकली आपकी कालिदास जी की है। किसकी? कालिदास जी की है। कालिदास जी की कुछ और आप लोग काव्य याद रख लीजिएगा, मैं यहाँ पर लिखवा देती हूँ क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। सो यहाँ पर लिखिएगा, सबसे पहला मेघदूतम, कौन सा? मेघदूतम। मेघदूतम जो काव्य है इन्हीं का है। अभिज्ञान शाकुंतलम आप देख ही रहे हैं क्वेश्चन में है, ठीक है। मालविकाग्निमित्रम, कौन सा? मालविकाग्निमित्रम, मालविकाग्नि विकाग्निमित्रम, मालविकाग्निमित्रम। तो ये मालविकाग्निमित्रम किसका था? ये आपके आ, कालिदास का था। कालिदास इस तरीके से लिखिएगा और फिर इसके आगे डैश लगाइएगा और लिखते जाइएगा, ठीक है। विक्रमोर्वशीय है, क्या? विक्रमोर्वशीय है, ये भी इन्हीं का है, विक्रमोर्वशीय, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विक्रमोर्वशीयम इन्हीं का है। और ऋतु संहार इन्हीं का है, क्या? ऋतु संहार।
ठीक है, तो ऋतु संहारम इन्हीं का है। नेक्स्ट आपको याद रखना है मेघदूतम में लिखवा चुकी हूँ रघुवंशम। क्या? रघुवंशम। सो रघुवंशम आप लोगों को याद रखना है, रघुवंशम, रघुवंशम। नेक्स्ट आप लोगों को याद रखना है कुमार संभव, कुमार, कुमार संभवम। ठीक है, तो कुमार संभव जो है इन्हीं का है। इतनी चीज़ें आप लोगों को कालिदास जी के बारे में याद रखनी है। सबसे पहला मेघदूतम, फिर आप लोगों को याद रखना है विक्रमो मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम, ऋतुसंहारम, रघुवंशम एंड कुमार संभव। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को याद रखना है ज़रूर से। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से है कि गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक कौन थी। अब आप लोग फंस गए होंगे, तो ये मैंने भी नहीं बताया है आपको, कुछ तो आप लोगों के लिए होना चाहिए ना अलग। सो, यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है ये महिला थी प्रभावती गुप्त। कौन? Prabhavati Gupta. So here second option is your correct option, और ये भी आपकी यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा में आया हुआ है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि मौर्य के इस प्रसिद्ध राजनीतिक सलाहकार को निम्नलिखित सभी नामों से जाना जाता है। इसके अलावा तो आपसे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात की जा रही है। पहला तो यहाँ पर लिख लीजिएगा चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक, देखिए ये वैसे तो यहाँ का नहीं है, ये मौर्य वंश का क्वेश्चन था, लेकिन यहाँ पर आपके यूपी ट्रिपल एस सी परीक्षा में आया है तो मैं करवा देती हूँ इसको। कौटिल्य अथवा चाणक्य, क्या था? कौटिल्य अथवा चाणक्य। मैंने इनके बारे में आपको बहुत अच्छे से बताया, इनके जितने भी नाम है ना सब बताए हैं आप लोगों को। कौटिल्य अथवा चाणक्य, क्या? कौटिल्य अथवा चाणक्य अथवा विष्णुगुप्त, इन्हीं को क्या कहा गया? विष्णुगुप्त भी कहा गया, विष्णुगुप्त भी कहा गया है। एक व्यक्ति चार चार पाँच पाँच नाम लेके रखते थे उस टाइम। विष्णुगुप्त जो है ये आपके राजनीतिक व चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। कौन थे? मैंने आपको बताया था ये चंद्रगुप्त मौर्य के क्या थे? प्रधानमंत्री थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बता चुकी हूँ सारी चीज़ें, अगर रिवीजन कर रहे होंगे तो पता भी होगा। सो यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है, यहाँ पर सही ऑप्शन आपका कौन सा होगा बताइए? चाणक्य तो नाम था इनका, विष्णुगुप्त नाम था, कौटिल्य नाम था, समुद्रगुप्त क्या इनका नाम था? आप कहेंगे बिल्कुल भी नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं था। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन जो होगा वो सही होगा। ये एट नहीं है भाई, यहाँ पर वन, यहाँ पर टू कर लीजिए, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर कर लीजिए। ठीक है, ये कभी-कभी वर्ड पे जाने पर चीज़ें मिस्टेक हो जाती हैं बाय डिफ़ॉल्ट। सो यहाँ पर आप लोगों को कर लेना है। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। आपके जो चंद्रगुप्त मौर्य थे, इनके राजनीतिक सलाहकार जो थे उनका नाम था चाणक्य भी था, विष्णुगुप्त भी था, कौटिल्य भी था, समुद्रगुप्त नहीं था। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे क्वेश्चन है कि भारतीय इतिहास में धनमंत्री कौन थे? ये UP triple S C PET की परीक्षा में 2021 में जो हुई थी परीक्षा, उसमें आया हुआ क्वेश्चन है, सेकंड शिफ्ट में आई थिंक आया था। सो आपको बताना है धनवंतरी कौन थे। मैं आपको बता चुकी हूँ, धनवंतरी थे आपके एक चिकित्सक थे। किसके दरबार में? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, जिनको विक्रमादित्य कहा गया। इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर रखी थी। I hope मैं ये सारी चीज़ें बता चुकी हूँ, आपको थोड़ा बहुत याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख निम्न में से किससे संबंधित है? तो इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख किससे संबंधित है बताइए आप लोग।
तो मैंने आपको बताया था ना, इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख आपके समुद्रगुप्त के बारे में सूचना देता है। किसके बारे में? समुद्रगुप्त के बारे में सूचना देता है। और इस स्तंभ पर समुद्रगुप्त के संधि जो आपके विग्रहक हैं हरिसेन, इन्होंने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन किया हुआ है, जिसे हम प्रयाग प्रशस्ति भी कहते हैं, और इसमें समुद्रगुप्त विजयों का उल्लेख किया गया है। ठीक, सो याद रखिएगा, इसमें समुद्रगुप्त के बारे में वर्णन किया गया है। एक चीज़ आप लोगों को मैंने बताई थी कि आपके समुद्रगुप्त जी को क्या कहा गया? भारत का नेपोलियन कहा गया। क्या कहा गया? भारत का नेपोलियन कहा गया। किसने कहा है? तो आप लोगों को थोड़ा बहुत याद होगा, नेपोलियन इनको कहा है विंसेंट स्मिथ ने कहा है। क्यों कहा गया है इनको भारत का नेपोलियन? आखिर इन्होंने ऐसा क्या कर दिया जिसको इनको, जिससे इनको भारत का नेपोलियन कहा गया? क्योंकि इन, इन्होंने उत्तर भारत के, क्या? उत्तर भारत के नौ राज्य, उत्तर भारत के नौ राज्य और दक्षिण भारत के, दक्षिण भारत के बारह राज्य, उत्तर भारत के नौ राज्य और दक्षिण भारत के बारह राज्य तथा विदेशी राज्यों को जीता था, जिस वजह से इन्हें भारत का नेपोलियन कहा गया। ठीक है, याद रखिएगा क्यों कहा गया नेपोलियन, ये तो हम लोगों ने पढ़ लिया, अब हमारे पास रीज़न भी तो होना चाहिए क्यों कहा गया। ठीक ठीक है, सो इतनी चीज़ें याद रखिएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है आपसे निम्नलिखित शासकों में से किस एक ने चार अश्वमेघ का संपादन किया था। सो चार अश्वमेघों का संपादन आपकी प्रवरसेन प्रथम ने किया था। सो आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन है आपसे कि रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो प्रथम गुप्त शासक जिसने रजत सिक्के जारी किए थे वो था आपका चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। और इसको क्या कहा गया गुप्त काल में? रुप्यक या रूपक कहा गया। ठीक, मैंने आपको बताया हुआ है। सो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। क्वेश्चन है आपसे नेक्स्ट कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ में निम्न में से किसका उल्लेख मिलता है? तो मैं आपको बता चुकी हूँ, जहांगीर का उल्लेख मिलता है। और किसके बारे में उल्लेख मिलता है आपको याद होगा, बीरबल के बारे में भी जानकारी मिलती है। सो जहांगीर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्न में से किस पत्तन से संचालित होता था? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गुप्त काल में किस भारतीय व्यापार, मतलब उत्तर भारतीय व्यापार जो है किस पत्तन से संचालित होता था। तो यहाँ पर ताम्रलिप्ति याद रखिएगा, ताम्रलिप्ति। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, उत्तर भारतीय व्यापार की बात की जा रही है। जब उत्तर भारतीय व्यापार की बात की जाए तब तो ताम्रलिप्ति होगा। अगर आपसे कहा जाए पश्चिम भारत का प्रमुख बंदरगाह है, पश्चिम भारत का, पश्चिम भारत का प्रमुख बंदरगाह, तो पश्चिम भारत का प्रमुख बंदरगाह जो था चेंज हो जाएगा यहाँ पर बंदरगाह। अब यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? भड़ौच होगा। क्या होगा? भड़ौच। याद रखिएगा, यहाँ पर आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपसे पश्चिम भारत कहा जाए तो आप लोगों को याद रखना है भड़ौच, ठीक है। अगर आपसे उत्तर भारत व्यापार की बात की जाए तब आपको याद रखना है ताम्रलिप्ति, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब पश्चिम भारत का जो मुख्य बंदरगाह था वो भड़ौच था, यानी कि पश्चिमी देशों के साथ अगर हमें समुद्री व्यापार करना है तो हम भड़ौच का यूज़ करेंगे। अगर उत्तर भारत में हमें व्यापार करना है, लाइक हमें चीन से, और जावा से यहाँ से करना है तो हम क्या करेंगे, ताम्रलिप्ति का यूज़ करेंगे, है ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है आपसे कि सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य कहाँ पर प्राप्त हुआ। तो मैंने आपको बताया था एरण अभिलेख से प्राप्त हुआ है, सो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपसे कि भारत में प्राचीन भारत में सिंचाई कर को कहते थे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत में सिंचाई कर को क्या कहते थे। सो आपका प्राचीन भारत में आपके सिंचाई कर को उदक भागम कहते थे। क्या कहते थे? उदक भागम कहते थे या विदक भागम कहते थे, विदक भागम या फिर उदक, उदक भाग, ठीक है, उदक भाग या विदक भाग ये एक ही है, ठीक। सो थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपसे कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था। ये आपसे क्वेश्चन है कि कन्नौज से पहले हर्षवर्धन कहाँ का शासक था। तो कन्नौज से पूर्व जो हर्षवर्धन है वो शासक था थानेश्वर का। कहाँ का? थानेश्वर का था। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है आपसे कि हर्षवर्धन ने पांच इंडीज़ को अपने नियंत्रण में लिया था, इनमें से, इनमें से कौन सा पांच इंडीज़ में आपका थे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखिएगा थे लिखना है आपको, पांच इंडीज़ में थे, कौन सा पांच इंडीज़ में थे। क्वेश्चन समझिएगा, हर्षवर्धन ने पांच इंडीज़ को अपने नियंत्रण में लिया था, इनमें से कौन सा पांच इंडीज़ थे आपको बताना है। तो इनमें से पांच इंडीज़ जो थे वो था आपका पंजाब, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, पंजाब, कन्नौज और कौन था, पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बंगाल और था बिहार और आपका क्या था उड़ीसा। तो ये जो है आप लोगों को याद रखना है, ये पांच आपको याद रखना है। सो कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है आप मैच करिए, आपका मैच हो रहा है सेकंड, ठीक। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है आपकी कि कादम्बरी के लेखक कौन है। तो कादम्बरी के लेखक कौन है बताइए। कादम्बरी के लेखक हैं बाणभट्ट। कौन है? बाणभट्ट हैं, ठीक। एक चीज़ आप लोगों को मैं बताना भूल गई, मैं यहाँ पर बता देती हूँ। हर्षवर्धन जो थे, हर्षवर्धन लिखिएगा हर्षवर्धन में ही वहाँ पे, या फिर अलग से लिख लीजिएगा। तो इनका जो समय रहा है वो 606 से फोर्टी सिक्स ईस्वी तक रहा है। कब तक रहा है? 606 से 600 यहाँ पर होगा, ठीक है, सिक्स फोर्टी सिक्स ईस्वी तक रहा है। कई जगह आपको 605 भी मिलेगा। सो ये देखिए चेंज आपको मिल जाएगा, अलग अलग जगह आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस यहाँ पर मिल जाता है, ठीक। सो आपको याद रखना है कि 606 से 646 ईस्वी तक इनका जो है टाइम रहा है। अब बात ये आती है कि इन्होंने कौन सी उपाधि धारण कर रखी थी, वह वहाँ पर नहीं बता पाई। मुझे अभी याद आ रहा है कि इनकी उपाधि थी राज्यपुत्र शिलादित्य की। किसकी? राज्यपुत्र शिलादित्य की। आपकी UP triple S C PET की परीक्षा में हर्षवर्धन एक पूरा अलग से दिया गया है, सो आप लोगों को इतनी चीज़ें पता होनी चाहिए। शिलादित्य की इन्होंने उपाधि धारण कर रखी थी। राजधानी मैं आपको बता ही चुकी हूँ। बस यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी थी, यात्री। इनके शासनकाल में एक यात्री आया था। कौन आया था? ह्वेनसांग आया था। कौन आया था? ह्वेनसांग आया था। तो ह्वेनसांग के बारे में आप लोगों को याद रखना है। ह्वेनसांग, ह्वेनसांग जो था वो इन्हीं के काल में आया था। ये आपका एक चीनी यात्री था। कौन था? चीनी यात्री था। लिख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ह्वेनसांग जो है एक चीनी यात्री था।
ये बेसिकली किस लिए आया था? ये नालंदा जो आपका विश्वविहार था, तो ये नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने आया था। किसमें? नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए आया था, विश्वविद्यालय में पढ़ाई के लिए आया था, बेसिकली पढ़ाई के लिए आया था। इसके बारे में आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो याद रखनी है वो ये है कि इसने सी यू की की रचना की थी। किसकी? सी यू की, सी यू की की रचना की थी, ठीक है। ये नाम है, ठीक है, ये की अलग से लिखा हुआ है, की रचना की थी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई आपका ह्वेनसांग किन के काल में आया था, तो ये आपके हर्षवर्धन के काल में आया था जिसने सी यू की की रचना की थी, ठीक है, सी यू की की रचना की थी। अब लास्ट में आपको याद रखना है कि इनके दरबारी कवि कौन थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो दरबारी कवि में आप लोगों को लिख लेना है इस तरीके से, बाणभट्ट कौन थे? बाणभट्ट थे, जिनके बारे में अभी आपने पढ़ा है कि कादम्बरी किसने लिखा था, तो बाणभट्ट ने लिखा था। इन्होंने क्या क्या लिखा है? हर्षचरित भी लिखा था। क्या लिखा था? हर्षचरित। और क्या लिखा है? और इन्होंने लिखा है कादम्बरी। क्या लिखा है? हर्षचरित और कादम्बरी, ठीक। सो इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हर्षवर्धन के बारे में इतनी चीज़ें इनफ हैं, इससे ज़्यादा आप लोगों को कुछ भी याद नहीं रखना है, ठीक। तो ये आपका हर्षवर्धन के बारे में सारी चीज़ें रहीं और ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। तो ये आपका दोनों ही टॉपिक यहाँ पर ख़त्म हो गए। I hope आप लोगों को ये वीडियो भी अच्छा लगेगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए। बस आप लोग इतना कर दिया करिए कि अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करिए, सो बहुत हेल्प मिलेगी मुझे इससे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट डे के वीडियोज़ के साथ। Thank you.